हेलो बच्चों, पढ़ाई से प्रतियोगिता तक के कार्यक्रम में मिशन शिक्षण संवाद टीम आप सभी बच्चों का स्वागत करती है। बच्चों, आज का हमारा प्रकरण है शब्द, शीट क्रमांक है थर्टीन, जूनियर स्तर। चलिए शुरू करते हैं। बच्चों, आज हम काय के बारे में पढ़ेंगे? शब्द के बारे में पढ़ेंगे कि शब्द किसे कहते हैं। पहले मैं आपके सामने यहाँ पर दो वाक्य बोल रही हूँ कि बिल्ली भागती है, राम पुस्तक पढ़ता है। अब ये जो पहला वाक्य है तो इसमें तीन और दूसरे वाक्य में चार शब्द हैं। पहले वाक्य में कितने हैं? तीन शब्द हैं और दूसरे वाक्य में क्या है कि चार शब्द हैं। इन सभी शब्दों में एक से अधिक वर्णों का प्रयोग हुआ है। जैसे मैं बिल्ली बोल रही हूँ तो बिल्ली में एक वर्ण नहीं है या दो वर्ण नहीं है, कितने ही वर्ण हैं। तो इससे स्पष्ट है कि शब्द एक या एक से अधिक वर्णों का समूह होता है। मैं फिर आपके सामने कुछ वाक्य बोल रही हूँ, जैसे ईंटों का समूह, ईंटों से बना मकान। तो पहले वाक्य में जो है वो पहला वाक्य क्या है कि ईंटों का समूह है। अब ये समूह जो है वो मकान नहीं है। अब ईंटों का जो व्यवस्थित रूप होता है तो वो मकान बना पाता है कि जैसे एक कमरा बनाया वो दूसरा कमरा बनाया, तो ये ईंटों का व्यवस्थित ही समूह तो है। तो ऐसे ही शब्द जो होते हैं वर्णों का व्यवस्थित समूह होते हैं। इस प्रकार वर्णों का समूह मात्र शब्द नहीं बनता। इसके लिए दो बातें ज़रूरी होती हैं शब्द के लिए। किसके लिए? शब्द के लिए। नंबर एक होता है कि वो वर्णों का समूह हो लेकिन सार्थक होना चाहिए। नंबर दो है कि एक या एक से अधिक वर्णों से बनी स्वतंत्र तथा सार्थक शब्दी, सार्थक ध्वनि जो होती है वो क्या कहलाती है? शब्द कहलाती है। चलिए अब हम दूसरा इससे आगे देखते हैं कि इससे आगे हम आ, क्या पढ़ते हैं। बच्चों, कुछ शब्द जो होते हैं वो एक वर्ण से निर्मित होते हैं और कुछ शब्द जो होते हैं वो अनेक वर्णों से निर्मित होते हैं, यानी बने हुए होते हैं। तो एक शब्द से निर्मित जैसे ना माने क्या होता है? नहीं। और जैसे अनेक वर्णों से निर्मित जैसे राम, लड़का, हिमालय और प्रा प्रधानाचार्य। इसके अन्य उदाहरण देख लेते हैं। आ, ना, जन, मन, भारत, भाल, हिमालय। हमें इन शब्दों का विश्लेषण करने पर निम्न बातें हमें मालूम होती हैं कि इसमें एक या एक से अधिक वर्ण हैं। जैसे आ में एक वर्ण है, जन में दो वर्ण हैं और भारत में कितने वर्ण हैं? चार वर्ण हैं। या भारत में कितने वर्ण हैं? छह वर्ण हैं। भ प्लस अ, र प्लस अ प्लस त प्लस आ, यानी कि इसमें छह वर्ण हैं। अब इसमें जो है प्रत्येक वर्ण जो है वो अपना क्या रखता है? एक, अगर इनसे शब्द बनेंगे तो इसका एक सार्थक अर्थ है। तो भाषा में सार्थक वर्णों के समूह को ही महत्व दिया जाता है और यही सार्थक शब्दों का समूह, सार्थक वर्णों का जो समूह होता है वो शब्द कहलाता है। अब शब्द जो होता है वो बच्चों स्वतंत्र इकाई होता है, इसका एक अपना स्वतंत्र अस्तित्व होता है, यानी कि किसी से अलग कुछ भी बना सकते हैं हम। अब शब्दों से मिलकर वाक्य बनते हैं, तो जिनकी सहायता से हम अपने विचार जो है एक दूसरे से प्रकट करते हैं। तो ये शब्द वही तो होते हैं, विचार ही तो होते हैं जो हम एक दूसरे से प्रकट करते हैं। अब इससे आगे देखते हैं कि क्या पढ़ते हैं कि शब्द जो होते हैं वो वर्णों से मिलकर बनते हैं ना। वर्णों का समूह ही तो शब्द कहलाता है, यानी कि दो वर्ण को मिला के दें हम, जैसे जन, तो ए, एक शब्द बन गया, है ना। तो उसका अपना एक निश्चित अर्थ होता है, आ, उसका अपना वो स्वतंत्र होता है, है ना। इस प्रकार शब्द की परिभाषा क्या हुई कि एक से अधिक वर्णों से बनी जो सार्थक, सार्थक यानी कि जिसका अर्थ हो, उस ध्वनि को क्या कहते हैं? शब्द कहते हैं। अगर हम इसके विपरीत देखते हैं, इसके अतिरिक्त देखते हैं, जैसे चू चू, खटखट, किलकिल, तो ये शब्द जो है ये शब्दों का वर्णों का समूह तो है, लेकिन ये अर्थ नहीं मालूम इनका कि ये निरर्थक है, है ना। और व्याकरण के अनुसार क्या है कि जो शब्द वर्णों का वह समूह जो शब्द बनाता है लेकिन उसका कुछ अर्थ होता है। अब जैसे मोहन के यहाँ तो सदा किलकिल होती रहती है। अब इस किलकिल को अगर हमने वाक्य में प्रयोग करा तो इसका कुछ अर्थ दिखाई देगी, है ना। और, और किलकिल का अर्थ क्या होता है? कलह, ठीक है। शब्द और पद में अंतर। अब शब्द और पद में अंतर को है जो है हम देख लेते हैं कि प्रत्येक स्वतंत्र और सार्थक वर्णों का समूह क्या होता है? शब्द होता है। लेकिन जब वो वाक्यों में प्रयोग होता है तो वो स्वतंत्र नहीं रहता, बल्कि वो क्या होता है? बंध जाता है। जब वो व्याकरण के नियमों में बन जाता है, जैसे लिंग, वचन, कारक, है ना। वचन के जो है वाक्य अलग होते हैं, कारक के वाक्य अलग होते हैं, लिंग के वाक्य अलग होते हैं, तब वह शब्द नहीं रहता है, बल्कि क्या बन जाता है? वो पद बन जाता है। और उन छोटे छोटे पदों से मिलकर क्या बनता है? एक वाक्य बनता है।
ठीक है, अब शब्दों का वर्गीकरण है कि शब्दों का जो वर्गीकरण है तो वो किस तरीके से होता है। अगर हम विभाजन की दृष्टि से देखते हैं तो शब्दों का वर्गीकरण पांच आधार पर होता है। कौन-कौन से? एक रचना के आधार पर, एक उत्पत्ति के आधार पर, एक अर्थ के आधार पर और एक व्याकरणिक प्रकार के आधार पर और एक प्रयोग के आधार पर। लेकिन इसका जो हम विस्तारित रूप देखेंगे वो इसके बाद वाली शीट में देखेंगे। अब बच्चों, इससे पहले की शीट में हमने आपको कार्य दिया था, उसमें कुछ शब्द गलत थे, गलत लिखे हुए थे। हम आपको बता दें कि सही शब्द कौन से हैं। जैसे हिरण्यकशिशुप, हिरण्यकश्यप नहीं होता है, बल्कि सही शब्द क्या है कि हिरण्यकशिशुप। अनुग्रहित, ये जो गे में जो रा मिला हुआ है वो रा ऋषि वाला नहीं है, बल्कि रा है, अनुग्रहित। प्राकथन है ना। और आशीर्वाद में जो है शाह में जो वो मात्रा लगी हुई है, छोटी ई की मात्रा नहीं लगती है, बल्कि काय की मात्रा लगती है, बड़े की, यानी कि आशीर्वाद। अब बच्चों, आज भी हम जो है इस शीट में कुछ आपको गृह कार्य करने के लिए दे रहे हैं। इसका पहला प्रश्न है कि शब्द किसे कहते हैं, लिखना है आपको, और पांच सार्थक शब्द जो है वो आपको लिखने हैं। तो बच्चों, ये था आज का शीट का विस्तारित रूप, जिसे आपने इस वीडियो के माध्यम से देखा। आप सभी बच्चों का बहुत-बहुत धन्यवाद।